हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ETgyan YouTube चैनल में। सो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप flipkart पर अपने प्रोडक्ट की single listing कैसे कर सकते हो और उसका वेरिएशन कैसे बना सकते हो। तो सबसे पहले आपको flipkart के सेलर पैनल पे आना है, उसके बाद आपको माई लिस्टिंग के अंदर आना है। तो यहाँ पे मैं माई लिस्टिंग पे ऊपर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे साइड में आपको यहाँ पे ऐड ए न्यू लिस्टिंग करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आपको simply add a new listing के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक कर दें तो आपको यहाँ पे ऐड ए single listing का ऑप्शन दिखेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा। आप चाहो तो यहाँ पे अपने वर्टिकल को सर्च कर सकते हो डायरेक्टली, या फिर आप जब इसको नीचे स्क्रॉल करोगे उसके बाद अपने वर्टिकल को आप सेलेक्ट कर सकते हो यहाँ से। तो सिंपली मैं अपने वर्टिकल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हो जो वर्टिकल्स हैं वो उनकी पूरी लिस्ट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। सो मैं यहाँ पे अपना वर्टिकल सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे मैंने स्पोर्ट्स एंड फिटनेस सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद वर्टिकल के अंदर आप जाओगे तो आपको वो कैटेगरी मिलेगी जिसको ऊपर आपको लिस्टिंग करनी है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो वर्टिकल के अंदर। तो यहाँ पे जो मेरी कैटेगरी है मैं उसको सेलेक्ट करूँगा। तो यहाँ पे सिंपली मैं सपोर्ट को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको उस प्रोडक्ट को सेलेक्ट करना है जिस प्रोडक्ट को आप लिस्ट करना चाहते हो। तो मेरे केस में ये हेड सपोर्ट है तो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको सेलेक्ट ब्रांड का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। आपने पहले से लिस्ट कर रखा है तो आपको यहाँ पे अपने ब्रांड का नाम देखने को मिलेगा, नहीं तो आप अपने ब्रांड का नाम यहाँ पे लिख के चेक ब्रांड पर क्लिक कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आप क्रिएट न्यू लिस्टिंग के ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने प्रोडक्ट की इमेजेस को अपलोड करना है। तो यहाँ पे मैं अपने प्रोडक्ट की इमेजेस को अपलोड कर देता हूँ। तो यहाँ पे आपको प्रोडक्ट की इमेजेस को अपलोड करना है। तो यहाँ पे मैं प्रोडक्ट की इमेजेस को अपलोड कर देता हूँ। आप एक से पाँच तक की इमेजेस यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सिंपली चार इमेजेस को अपलोड कर देता हूँ। आप चाहो तो पाँच इमेजेस को कर सकते हो, तो मैं यहाँ पे चार कर देता हूँ। आप एक भी करोगे तो भी हो जाएगी लिस्टिंग, लेकिन आपको कम ज़्यादा से ज़्यादा इमेजेस अपलोड करनी चाहिए, इससे कस्टमर को आपका प्रोडक्ट ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आएगा। तो मैं यहाँ पे चार फ़ोटोज़ को अपलोड कर देता हूँ। उसके बाद आपको सिंपली सेव पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं उसके बाद आपको यहाँ पे आना है और एडिट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको इस प्रोडक्ट का सेलर एस के यू I D डालना है। तो यहाँ पे S K U I D मैं कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको लिस्टिंग स्टेटस आपको इसको एक्टिव कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एम आर पी डालना है। एम आर पी मतलब मैक्सिमम रिटेल जो प्राइस है इसका वो आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे आपको सेलिंग प्राइस डालना है, जिस प्राइस में आप इसको बेचना चाहते हो वो प्राइस आपको यहाँ पे डाल देना है। तो मैं उस प्राइस को यहाँ पे डाल देता हूँ। उसके बाद आप जब इसको नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे फुलफिलमेंट बाय आपको यहाँ पे सेलर सेलेक्ट कर देना है। तो मैं यहाँ पे सेलर सेलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको प्रोक्योरमेंट टाइप को यहाँ पे एक्सप्रेस या इन स्टॉक दोनों में से किसी एक को चूज़ करना है, मैं एक्सप्रेस कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको स्टॉक, जितना स्टॉक आपके पास है वो सेलेक्ट करना है। उसके बाद जब आप नीचे इसको स्क्रॉल करोगे तो आपको शिपिंग में flipkart सेलेक्ट करना है। उसके बाद लोकल डिलीवरी चार्जेस यहाँ पे आपको डालने हैं। इस तरीके से जोनल और फिर नेशनल चार्जेस आपको यहाँ पे डालने हैं। तो मैं लोकल में जो चार्जेस है वो यहाँ पे डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको जोनल में जो चार्जेस आप लेने हैं कस्टमर से आपको, वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। और इसी के साथ नेशनल जो डिलीवरी चार्जेस आपको लेने हैं वो यहाँ पे आप डाल सकते हो। उसके बाद जब आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो ये आपसे पूछेगा पैकेजिंग वेट, तो पैकेज जो वेट है उसका आप यहाँ पे डाल सकते हो, जो उसका वेट होगा। उसके बाद पैकेज लेंथ और उसके बाद यहाँ पे लेंथ, विड्थ और हाइट तीनों पूछेगा, तो आप पैकेट का लेंथ, वेट, हाइट तीनों यहाँ पे डाल सकते हो। तो मैं यहाँ पे तीनों को यहाँ पे डाल देता हूँ। उसके बाद जब इसको आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे जब ये तीनों चीज़ें आप डाल लेते हो उसके बाद ये आपसे एच एस एन नंबर पूछेगा, तो यहाँ पे आप एच एस एन नंबर को सिलेक्ट कर सकते हो अपने प्रोडक्ट के हिसाब से। और उसके बाद यहाँ पे आपको टैक्स सेलेक्ट करना पड़ेगा, कितने परसेंट का आपको टैक्स देना पड़ता है वो सेलेक्ट करना है। उसके बाद कंट्री ऑफ ओरिजिन, कहाँ पे आपको प्रोडक्ट बना हुआ है, तो यहाँ पे जो मेरा प्रोडक्ट है वो इंडिया में मैन्युफैक्चर होता है, तो मैं यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद ये आपसे पूछेगा कि आप यहाँ पे मैन्युफैक्चर डिटेल्स डालिए और फिर पैकर डिटेल्स डालिए। तो यहाँ पे आपको दोनों डिटेल्स डाल देनी है, पूरी डिटेल्स। तो उसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली इसको ऊपर क्लिक करके इसको सेव कर देना है। जैसे आप सेव पे क्लिक करते हो ये आपकी डिटेल सेव हो गई। उसके बाद प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन का कैटेगरी यहाँ पे ओपन हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे आपको मॉडल नेम डालना है, तो यहाँ पे मैं मॉडल नेम डाल देता हूँ। उसके बाद इसका जो कलर है प्रोडक्ट का वो आपको यहाँ पे डालना है, तो मैं प्रोडक्ट का कलर जो है वो यहाँ पे डाल देता हूँ। तो यहाँ पे मैं सिंपली प्रोडक्ट का जो कलर है वो मैंने यहाँ पे डाल दिया। उसके बाद जब आप इसको नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये आपसे पूछ रहा है कि साइज़ बताओ, तो यहाँ पे मैं स्मॉल साइज़ सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद ये यहाँ पे पूछ रहा है maximum size in number, so मैं यहाँ पे डाल देता हूँ मैक्सिमम साइज इन नंबर को। फिर उसके बाद ये पूछ रहा है कि मिनिमम साइज इन नंबर, सो मैं उसको भी यहाँ पे डाल देता हूँ। उसके बाद ये पार्ट नंबर पूछ रहा था, अगर आपके पास पार्ट नंबर है तो आप इसको डाल सकते हो, मैं यहाँ पे पार्ट नंबर को डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे ओरिएंटेशन ये पूछ रहा है, इसको आप एन ए कर सकते हो, इसमें कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। आप अगर आपके प्रोडक्ट के हिसाब से अगर आपके पास ये डिटेल है तो डाल सकते हो, नहीं तो आप इसको एन ए करके छोड़ सकते हो। उसके बाद ये टाइप को पूछ रहा है, तो मैं यहाँ पे नेक सपोर्ट को सेलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे यूज़ फॉर पूछ रहा है, तो यहाँ पे मैं इसको सेलेक्ट कर देता हूँ फॉर हेल्थ केयर या फिर स्पोर्ट्स, आपका जो हो आप उसे सेलेक्ट कर सकते हो। मेरे केस में स्पोर्ट्स है, मैंने स्पोर्ट्स सेलेक्ट कर दिया और उसको सेव पे क्लिक कर दिया। दो डिटेल्स फिल हो चुकी हैं। उसके बाद हम एडिशनल डिस्क्रिप्शन अगर आप भरना चाहते हो तो इसको भर सकते हो, मैंडेटरी नहीं है ये, लेकिन अगर आप डालना चाहते हो, इसकी डिटेल्स को भरना चाहते हो तो आप यहाँ से इसकी डिटेल्स को भर सकते हो, इसकी डिस्क्रिप्शन को भर सकते हो और इसको सेव कर देना है। जैसे आप सेव करोगे और उसके बाद यहाँ पे आपको सेंड टू क्यूसी का मिलेगा, आपकी single listing हो जाएगी। लेकिन अगर आप वेरिएशन क्रिएट करना है तो आपको क्रिएट वेरिएशन पर क्लिक करना पड़ेगा।
उसके बाद अगर आपको कलर का वेरिएशन बनाना है तो ऊपर वाले ऑप्शन में आप देख सकते हो यहाँ पे आपको कलर का वेरिएशन बनाने का ऑप्शन मिल जाएगा। नीचे वाले ऑप्शन में आपको इसका साइज वेरिएशन बनाने का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको सिंपली क्रिएट ए न्यू पे क्लिक करना है। हम साइज वेरिएशन बना रहे हैं तो यहाँ पे मैं मीडियम सेलेक्ट कर लेता हूँ, स्मॉल के बाद मीडियम, और उसके बाद यहाँ पे क्रिएट प्रोडक्ट वेरिएशन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे वो डिटेल्स भरनी है जो आपको हर वेरिएशन में अलग-अलग डिटेल्स भरनी पड़ती हैं थोड़ी बहुत, तो उस हिसाब से आपको जो डिटेल्स अलग भरनी है वो ही डिटेल आप भरो, बाकी सारी डिटेल सेम रहेंगी। तो मेरे केस में S K U I D अलग रहेगी, उसके बाद एम आर पी जो है वो थोड़ी सी अलग रहेगी, आप चाहो तो एक जैसी भी डाल सकते हो। उसके बाद सेलिंग प्राइस, ये सारी चीज़ें इसमें आपको भरनी ज़रूरी है उस, और यहाँ पे मैंडेटरी है। बाकी सारी डिटेल्स को आप सेम भी रख सकते हो। अगर आपके किसी प्रोडक्ट में ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं है, सेम प्रोडक्ट है, तो आप ऐसा रख भी सकते हो। और अगर डिफरेंसेस हैं तो आप सारी डिटेल्स को यहाँ पे चेंज कर सकते हो। जो जो डिफरेंसेस जिस जिस वेरिएशन में है उन सारी चीज़ों को आप चेंज कर सकते हो। यहाँ पे एक बार चेंज करने के बाद आपको यहाँ पे सेव का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर सेव पे क्लिक करके इस वेरिएशन को सेव कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे सिंपली सेव पे क्लिक करूँगा और ये जो वेरिएशन है ये सेव हो चुका है। इसी तरीके से आप इसका एक और वेरिएशन बना सकते हो। जैसे हमने अभी स्मॉल और मीडियम बनाया, तो अब हम इसका लार्ज वेरिएशन भी बना सकते हैं। आपको यहाँ पे क्रिएट वेरिएंट पे क्लिक करना है और उसके बाद इसका एक और वेरिएंट बनाने के लिए आप यहाँ पे जब क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट करने का। तो यहाँ पे क्रिएट न्यू पे मैं दोबारा से क्लिक करूँगा। जैसे आप क्रिएट न्यू पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपको एक और नया ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सो मैं सिंपली यहाँ पे क्रिएट न्यू पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हो सिंपली आपको सेलेक्ट करना है। मैं यहाँ पे लार्ज सेलेक्ट करूँगा क्योंकि मैंने मीडियम कर लिया था। उसके बाद क्रिएट पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्रिएट प्रोडक्ट वेरिएंट यहाँ पे आपको क्लिक करना है और इसका आप एक और वेरिएंट बना पाओगे। तो यहाँ पर सिंपली वो जो डिटेल्स हैं एस के यू I D है वो सभी प्रोडक्ट्स की अलग होगी, वो आपको डालनी है। प्रोडक्ट एम आर पी आपको डालनी है और सेलिंग प्राइस ये आपको डालनी है। ये सारी डिटेल भरने के बाद अगर आपको कोई ऐसी चीज़ लगती है जो कि इस साइज़ के अंदर अलग है, या तो साइज़ भी हो सकता है या कुछ और चीज़ हो सकती है, तो वो सारी चीज़ आप अलग कर दोगे और आपको सिंपली सेव पे क्लिक करना, ये आपका तीसरा वेरिएंट बन गया। इसी तरीके से अगर आप इसका लार्ज वेरिएंट बनाना चाहते हो तो आपको सिंपली क्रिएट वेरिएंट पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो स्मॉल, स्मॉल मीडियम लार्ज के बाद हम इसका एक्सेल का एक वेरिएंट बना लेते हैं। तो एक्सेल पे क्लिक करेंगे और क्रिएट पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे क्रिएट वेरिएंट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको प्रोडक्ट डिटेल में जैसे एस क्यू I D आपको चेंज करनी है या फिर यहाँ पे जो थोड़ी सी डिटेल्स हैं वो आपको चेंज करनी है। इन सारी चीज़ों को चेंज करना है आपके प्रोडक्ट के हिसाब से और आपका ये एक और वेरिएंट बन के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं एम आर पी को चेंज कर देता हूँ इसमें और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो सेलिंग प्राइस को मैं चेंज करूँगा और टोटल जो स्टॉक मेरे पास है इस प्रोडक्ट का उसको भी मैं चेंज करूँगा। तो इन सारी चीज़ों को आप चेंज कर सकते हो यहाँ पे बड़ी आसानी से। और एक बार जब आप इन सब चीज़ों को चेंज कर लेते हो उसके बाद आपको सिंपली ये सेव पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेव पे क्लिक करते हो उसके बाद यहाँ पे आपके फोर वेरिएंट बन के तैयार हो चुके हैं।
साइज के हिसाब से। और उसके बाद आपको सिंपली सेंड टू क्यूसी पे क्लिक करना होता है। जैसे ही आप सेंड टू क्यूसी के लिए कर देते हो तो उसके बाद आपका प्रोडक्ट एक वेरिफिकेशन के लिए जाता है, जहाँ पे इसकी प्रोडक्ट की क्वालिटी को चेक किया जाता है, आपकी जो लिस्टिंग की है आपने वो सही की है नहीं की है उसको चेक किया जाता है। उसके बाद आपका प्रोडक्ट लाइव हो जाता है। तो यहाँ पे ये प्रोडक्ट जा चुका है और उसके बाद आपका प्रोडक्ट लाइव हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपका प्रोडक्ट है वो यहाँ पे इसके लिए जा चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो चार वेरिएंट बनाए थे हमने और क्यूसी इन प्रोसेस यहाँ पे आ चुका है प्रोग्रेस। तो यहाँ पे एक बार जब ये पास हो जाएगा तो आपका प्रोडक्ट।